दोस्तों, बढ़ती हुई उम्र के साथ जोड़ों में दर्द होना, हड्डियों में तकलीफ होना या जॉइंट पेन की परेशानी होना एक साधारण सी बात है। कई बार हमें हड्डियों में इतना ज़्यादा तकलीफ होती है कि हमारे जोड़ों में सूजन आ जाती है। आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ दोस्तों, जिससे आपकी मांसपेशियों में जो ऐंठन होती है, जो जकड़न होती है दोस्तों, उससे आपको तुरंत ही आराम मिलेगा। हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी से भी हमें जॉइंट पेन की परेशानी होती है। इसके साथ ही साथ दोस्तों, कई बार हमारा वात रोग बिगड़ जाता है, उसके कारण भी हमें हड्डियों का दर्द होने लग जाता है। तो बहुत आसान रेमेडी है दोस्तों और बहुत सेफ रेमेडी, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है धनिए के बीज। ये ना सोचे कि अरे धनिए का बीज बस एक ही काम आता है कि धनिए के बीज से हड्डियों का दर्द ठीक होता है। बहुत सारी बीमारियों को दूर करते हैं ये दाने, ये बीज। भरपूर मात्रा में धनिए के बीजों में डाइटरी फाइबर होता है। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं वे धनिए का पानी रोज पिएं, सुबह के समय पिएं, खाली पेट पिएं, गरम-गरम पिएं, तो तेज़ी से उनका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, हाजमा दुरुस्त होता है धनिए का पानी पीने से और हमें वज़न को कम करने में आसानी होती है। धनिए के इन बीजों में दोस्तों भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, जिस-, जिससे कि यह हमें हड्डियों की सूजन, हड्डियों के दर्द, नसों की कमजोरी से राहत दिलाता है। धनिए के बीजों में पोटेशियम होता है जो हमारे बीपी को कंट्रोल करता है। जिन्हें ब्लड प्रेशर की शिकायत है उन्हें भी धनिए का पानी जरूर पीना चाहिए। साथ ही साथ धनिए के बीजों में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, इससे हमारी इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। दूसरी चीज, केवल दो चीजों से, ये दो दाने ऐसे हैं दोस्तों जो कि आपको कई बीमारियों से बचा सकते हैं। मेथी, फेनुग्रीक सीड, भरपूर मात्रा में मेथी के बीजों में कैल्शियम होता है, फास्फोरस होता है, आयरन होता है, जो कि हमारे हड्डियों को मजबूत बनाता है। अर्थराइटिस, गठिया की परेशानी को दूर करते हैं मेथी के ये बीज। केवल हड्डियों के लिए नहीं दोस्तों, मेथी के बीज तो हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद है दोस्तों। ब्यूटी की बात करें ना तो मेथी के बीजों को का हेयर पैक आप बालों पर लगा लें, आपके बालों का झड़ना बंद होगा, बालों की लंबाई बढ़ेगी, बाल आपके जड़ से काले होंगे। और साथ ही साथ दोस्तों आपके स्किन में अगर इसका पैक लगाते हैं, फेस पैक, चेहरे पर बहुत अच्छी चमक आएगी, निखार आएगा। सफ़ेद बालों की समस्या को जड़ से समाप्त करते हैं मेथी के बीज। भरपूर मात्रा में इनमें प्रोटीन होता है, निकोटेनिक एसिड होता है, मेथी के बीजों में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है। हमारे दिल को स्वस्थ रखते हैं, बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करता है मेथी का, मेथी के बीजों का पानी। कैसे बनाना अभी आगे वीडियो में बताऊंगी। जो डायबिटिक पेशेंट है दोस्तों उन्हें भी मेथी का पानी जरूर पीना चाहिए। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है मेथी का पानी, हमारे पाचन को दुरुस्त करता है, कॉन्स्टिपेशन, गैस, एसिडिटी की समस्या को दूर करता है। कब्ज की समस्या सबसे बड़ी होती है दोस्तों, अगर कब्ज लंबे समय तक है तो इसे नज़रअंदाज ना करें। लंबे समय तक कॉन्स्टिपेशन रहने से धीरे-धीरे वह बवासीर में तब्दील हो जाता है, जो कि ठीक नहीं है। तो पहले ही समस्या का हल करें। और ये दोनों बीज ऐसे हैं दोस्तों जो कि हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं। हमारे हड्डियों से जो कट कट की आवाज़ आती है, जोड़ों में जो ऐठन सूजन है दोस्तों या कैल्शियम की कमी है, वह तुरंत ही ठीक हो जाएगी यदि आप इसे मेरे बताए तरीके के अनुसार लेंगे। कैसे लेना है? एक चम्मच धनिया, एक चम्मच मेथी का बीज, दोनों को आपको लेकर रात भर पानी में भिगाकर रखना है। अभी वीडियो में आगे बताऊंगी भिगाकर, ये देखें, और भिगाकर रात भर पानी में रखें। सुबह उठकर इस पानी को अच्छी तरह से गर्म कर लें, उबाल लें, छान लें और फिर इस पानी को पीना है। जो डायबिटिक पेशेंट हैं वे भी इसे ज़रूर लें, जो बीपी के पेशेंट हैं वे भी लें, जो थायराइड के पेशेंट हैं उनके लिए धनिए का पानी बहुत फ़ायदेमंद है। जो लोग वज़न को कम करना चाहते हैं वे इस ड्रिंक को गरम-गरम ही लेंगे दोस्तों। गरम-गरम पीने से उनके शरीर में जमा हुआ फैट, उनके शरीर में जमी हुई चर्बी तेज़ी से मोम के जैसे पिघलने लगेगी और बेली फैट कम होगा, वज़न को कम करने में बहुत आसानी होगी। यदि आपको चलने फिरने में तकलीफ होती है, सीढ़ियाँ चढ़ते उतरते हैं या फिर उठते बैठते समय हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है दोस्तों, आप इस रेमेडी को ज़रूर लें ताकि कोई भी बीमारी हमारे शरीर में ज़्यादा बढ़ने ना पाए। और इसे लेने से आप देखेंगे आपकी त्वचा पे इतनी बढ़िया चमक आएगी, आपके स्किन में फोड़े, फुंसी, पिंपल्स, एक्ने का होना बंद होगा और साथ ही साथ दोस्तों आपकी स्किन अच्छी ग्लोइंग होगी, बालों पर फर्क पड़ेगा। जब हम हेल्दी चीज़ें लेते हैं दोस्तों तो उसका प्रभाव हमारे शरीर के साथ ही साथ हमारे सौंदर्य पर भी पड़ता है। तो दोनों एक एक चम्मच लिया है, रात भर पानी में इसे ढाँक कर मैंने रख दिया था। ये देखें, थोड़ा सा पानी मैंने पहले से तैयार करके रखा था, ढाँक कर रखा, आप देख सकते हैं। धनिए का और मेथी का ये जो पानी का रंग है हल्का सा पीला सा पड़ने लगा है। दोनों बीजों के पोषक तत्व इस पानी में आ गए हैं। इसके बाद आपको क्या करना, भी इसे ऐसे नहीं पीना है, इसे अब हम रखेंगे गैस पर उबलने, ताकि इन दोनों बीजों के, दोनों चीज़ों के न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो इस पानी में आ जाए। उसके बाद आपको इसे छान कर पीना है। आपका ब्लड प्रेशर बिल्कुल ही कंट्रोल में रहेगा। आपके शरीर में जो भी बैड कोलेस्ट्रॉल है दोस्तों वह तेज़ी से कम होगा। और साथ ही साथ दोस्तों ये जो पानी है आपकी मेमोरी को शार्प करेगा। धनिए का पानी क्या करता है दोस्तों आपको मैं बता दूं, हमारी आंखों की रोशनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है कोरिएंडर सीड वाटर दोस्तों। और यहाँ पर मेथी की तासीर गर्म है तो मैंने यहाँ धनिया लिया है, धनिए की तासीर ठंडी होती है, इसलिए दोनों को मिलाकर इन दोनों की चाय आपको लेना है। इसे आप चाय भी कह सकते हैं। सुबह ले, खाली पेट ले, गरम गरम ले। स्लो फ्लेम कर दी है, बीच बीच में इसे चलाती जा रही हूँ दोस्तों। और बस अब आपको इसे पीना है, थोड़ा उबल जाए और इससे आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी दोस्तों और जॉइंट पेन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और दोस्तों जिन्हें लिकोरिया की परेशानी है दोस्तों उन्हें भी धनिए का पानी ज़रूर पीना चाहिए। वो चाहे तो केवल धनिए का भी पानी पी सकते हैं। और इस पानी को पीने से आपकी याददाश्त जो है मेमोरी शार्प होगी। आपके शरीर में यदि कहीं सूजन आ गई है दोस्तों तो वह बिल्कुल ही ठीक होगी। पाचन से जुड़ी हुई सारी परेशानियां दूर होंगी।
तो ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से ये चीज़ें उबल रही हैं। धनिया, मेथी के सारे न्यूट्रिएंट्स इस पानी में आ चुके हैं दोस्तों। बस ऐसे ही पाँच मिनट एक्स्ट्रा उबाल लें, उसके बाद गैस को बंद करना है और फिर आपको इसे छान कर पीना है दोस्तों। सुबह लेंगे ना, खाली पेट लेने से क्या होता है दोस्तों, कोई भी चीज़ हमारे शरीर को बहुत अच्छा असर देती है और फ़ायदा देती है दोस्तों, इसलिए सुबह लें, चाय कॉफ़ी पीने से पहले लें, फ्रेश हो जाइए, उसके बाद आप लेने, आपके कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम दूर होगी, ब्लड शुगर लेवल बिल्कुल कंट्रोल में रहेगा। ये इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों धनिए और मेथी का पानी। और साथ ही साथ जैसा मैंने आपको बताया कि गठिया के रोग से बचने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है ये टॉनिक जो हमने अभी तैयार किया है, तो ये बहुत फ़ायदेमंद है। और मेथी का पानी पीने से दोस्तों स्टोन की प्रॉब्लम भी दूर होगी। तो खाने के स्वाद व खुशबू को बढ़ाने वाला ये जो धनिए का बीज है दोस्तों, औषधि गुणों से भरपूर है। हमारे शरीर के लिए एक औषधि है, केवल मसाला ही नहीं है दोस्तों। इसकी बहुत ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यू है और इतने सारे इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं, विटामिन और पोषक तत्व होते हैं। ये ड्रिंक आपके शरीर को डिटॉक्स करेगी, आपके शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालेगी और आपका शरीर लंबे समय तक के हेल्दी रहेगा। ज्वाइंट पेन से आपको तुरंत ही राहत मिलेगी। जो लोग एनीमिक हैं उसे भी इसे ज़रूर पीना चाहिए। भरपूर मात्रा में आयरन होता है, हमारे हड्डियों को मजबूत बनाता है और ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। गैस, एसिडिटी, खाना हजम नहीं होना, ये सारी परेशानियां दूर होंगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।